पर्देश का एशा जिला जहां पर समय समय पर पुलिस कारवाई करने के बावजूद भी आम लोग ट्रेफिक नियमों को लेकर जागरूग नहीं हो रहे हैं जहां पुलिस लगातार उन्हें जागरूग करने की कौसिस कर रही हैं लेकिन यहां पर दुपया वहान हेलमेट का पर्योग नहीं कर रहे हैं वहीं चोपया वहान चालक द्वारा गाड़ी में सेट बेल्ट का पर्योग नहीं कर जा रहा है जिसके तहित कई सड़क दुरूग गटना ही होती है लेकिन यहां पुलिस परसाशन लगातार आम जनों में ट्रैफिक नीमों को लेकर एक सुरक्सा बियान वे अलग-अलग कारी करम कर रही है जिससे लोगों को ट्रैफिक नीमों वे वहान चलाने के नीमों का पता चल सके और उन्हें जनहानी होने से बचा सके लगातार कारवई करने के विबाद लोग जाग रुक नहीं हो रहे हैं जिसके तेथ अब तक एक साल में हजार से अधीक पुलीस द्वारा चालान काटे गए हैं जड़क द्रुकटनाओं की रोगताम के लिए पुलीस विबाग बहुत सारी प्रियास कर रहा है उसी का परिणाम है कि इस वर्ष में जो हमागे जड़क द्रुकटनाओं में गाहिल और मरत्कों की संक्या है उसमें कमी का ट्रेंड देखा गया है हम लगातार प्रियास करते रहते हैं यातायात नियमों की समझाईश भी करते हैं लोगों का आउसिकता पढ़ने पर चालान भी करते हैं लेकिन यह जो छेतर है वो ऐसा है कि जब तक स्वेम वान चालक और सवारियां प्रियापते रूप चे साउधानी नहीं परतेंगे और स्वेम अपने इस तर पे भी प्रियास करने चाहिए इसके अलावा जो जो अन्य खेतर जो सड़क दुरबटनाओं के कारक हो सकते हैं चाहिए रोड इंजिनिरिंग हो चाहिए यातायात नियमों की अग्यानता हो चाहिए शराप्ती कर वान चलाना हो आधिक खेतरों में लगातार इस समझ में प्रियास रते हैं चैनल चाहिए जगोंगा सीट बेल्ट और बिना हेलमेट शीट बेल्ट लगा के रखे और बिना हेलमेट कभी भी यात्रा नहीं करें दोपे यावान है उसके क्योंकि मानव जीवन सबसे महत्पूर्ण है और उसका बिलकुल ध्यान रखें